ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो धनु यानी कि Sagittarius के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि वीडियो है 2024 के वार्षिक राशिफल के बारे में। थोड़ा विलंब से अवश्य दे रहा हूं, लेकिन जो लोग राशिफल के थ्रू गाइडेंस चाहते हैं, जो ग्रहों की गोचरीय स्थिति से कुछ ना कुछ गाइडेंस चाहते हैं, उनके लिए राशिफल बहुत महत्वपूर्ण होगा। मेरे चैनल पर मासिक, त्रिमासिक, साप्ताहिक राशिफल आते ही हैं। इसके साथ ही ग्रहों की गोचरीय स्थिति पर भी वीडियोस मैं देता ही हूँ। ये जो वार्षिक राशिफल है, क्योंकि वर्ष बहुत बड़ा समय होता है, तो इसमें मैक्रो लेवल पर यानी कि बड़े लेवल पर, बृहत लेवल पर क्या-क्या बदलाव आ सकते हैं या ग्रह किस डायरेक्शन में आपको लेकर जा सकते हैं, इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा हम कर सकते हैं। और वीडियो को थोड़ा ऑर्गेनाइज करने के लिए मैंने वीडियो को 10 प्रमुख भागों में बांट दिया है। पहला सेहत, दूसरा धन, तीसरा कुछ स्पेशल भविष्यवाणियां मेरी तरफ से, चौथा करियर, पंचम बिजनेस, छठा कुछ संभावनाएं, सातवां पार्ट होगा कुछ चेतावनियां, वार्निंग्स, आठवां लव लाइफ, नवा मैरिड लाइफ और दसवां भाग होगा स्टूडेंट्स। और उसके बाद कुछ उपाय होंगे, आ, सेहत का अलग, धन का अलग, लव लाइफ मैरिड लाइफ का अलग, स्टूडेंट्स का अलग और जनरल उपाय अलग। तो आशा करता हूं कि वार्षिक राशिफल आपके काम आएगा। यदि आपकी लग्न राशि धनु है, वहां से देखेंगे तो बहुत सटीकता बैठेगी। जिनकी लग्न राशि धनु नहीं है, अगर चंद्र राशि धनु है, वो भी अवश्य गाइडेंस के लिए इस राशिफल को देख सकते हैं। लेकिन जैसा मैं हर बार कहता आया हूँ कि लग्न राशि से बहुत ज़्यादा सटीकता बैठती है। तो शुरुआत करते हैं अत्यंत महत्वपूर्ण राशिफल का। बात करते हैं सबसे महत्वपूर्ण चीज़ यानी कि आपकी सेहत से। देखिए, जहाँ तक सेहत की बात है, आ, वर्ष मिला जुला सा रहेगा। जो वर्ष का शुरुआती 4 महीने का भाग होगा अप्रैल तक का, वहाँ ठीक है, वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। जो सेहत के हिसाब से बड़े लेवल पर प्रॉब्लम आना शुरू होगी वो होगी बृहस्पति महाराज के राशि परिवर्तन के बाद, जो होगा 30 अप्रैल 2024 को। कारण, आपके बृहस्पति जो आपके लग्नेश हैं वो आपके पंचम भाव को छोड़कर आपके छठे भाव में प्रवेश कर जाएंगे। यानी कि छठा भाव कौन सा? रोग का स्थान, रोग रिपु ऋण। पहला जो नाम छठा भाव जब भी हम बोलते हैं तो सबसे पहला आता है रोग, रिपु और ऋण। बाकी भावों से भी रोग होते हैं, आठवां भाव हो गया, बारहवां भाव हो गया, बाकी भी कई चीज़ें कंसीडर करनी पड़ती है जब कुंडलियां देखते हैं, लेकिन यहाँ पर हम सामान्य विश्लेषण कर रहे हैं, इसलिए छठा भाव रोग का स्थान। तो बृहस्पति का छठे भाव में आना वैसे भी अच्छा नहीं होता रोग के लिए, हेल्थ के लिए, और आपके तो लग्नेश भी हैं, इसीलिए आपके लिए और भी थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक समय होगा। 30 अप्रैल के बाद का जो समय होगा सेहत में गिरावट आना शुरू होगी। धनु ये जो जातक होते हैं ये अग्नि तत्व प्रधान होते हैं, इनके अंदर अग्नि तत्व ज़्यादा होता है, इसीलिए जो अग्नि तत्व वाले लोग होते हैं उनकी इम्यूनिटी थोड़ी सी ज़्यादा होती है। लेकिन फिर भी क्योंकि बृहस्पति इनके लग्न के स्वामी हैं, जिनका स्वयं का जो कारकत्व है वो कफ कारक है, इसलिए यहाँ पर कभी-कभी ऊर्जा मैच नहीं करती। यूजुअली क्या होता है, धनु वाले जातक जैसे जैसे एज बढ़ती है उनका मेटाबॉलिज्म स्लो होना शुरू हो जाता है बृहस्पति के कारण ही। तो मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स ऐसे लोगों को बहुत आते हैं और पेट की बीमारियां बहुत रहती है, एसिडिटी बहुत रहती है, अग्नि तत्व प्रधान है तो कहीं ना कहीं पित्त रोग ऐसे लोगों में ज़्यादा रहते हैं। अब यहाँ पर जैसे ही बृहस्पति यहाँ पर आएंगे छठे भाव में, ये सारी बीमारियां और बढ़ेंगी, यानी कि पित्त बढ़ेगा बॉडी में। आयुर्वेद में वात पित्त कफ तीन ही चीज़ें हैं और इन्हीं से हज़ारों बीमारियां होती हैं। इनके मिश्रण से कहीं ना कहीं कोई भी बीमारी देख लीजिए उठाकर, वो कहीं ना कहीं इनसे ही मिली जुली होगी। आपको पेट के ज़्यादा रोग हैं, एसिडिटी है, पित्त बढ़ा है, आपकी बॉडी में बलगम ज़्यादा हो रहा है, कफ बढ़ा है, आपको ज़्यादा पेन हो रहा है, बॉडी में वात बढ़ा हुआ है, आपको हड्डियों में जोड़ों में दर्द है तो अम्लवात हुआ हुआ है। तो ये सब कुछ आयुर्वेद में बहुत क्लैरिटी से दिया हुआ है। और छठा भाव पेट का है और पेट से रोग स्टार्ट होते हैं, तो डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स आपको स्टार्ट होना शुरू हो जाएंगे। जिनकी एज ज़्यादा है, मेटाबॉलिज्म स्लो है, उनको ये प्रॉब्लम ज़्यादा रहेगी। डाइजेस्टिव प्रॉब्लम से फिर कई प्रकार की और बीमारियां आपको आएंगी, क्योंकि बृहस्पति यहाँ से बैठकर बारहवें स्थान को देखेंगे, यानी कि इन्हीं प्रॉब्लम्स के कारण अस्पताल भी जाना पड़ सकता है, यानी कि कुछ ना कुछ डिजीज़ ऐसी इस वर्ष हो सकती है जिसके कारण अस्पताल के चक्कर, डॉक्टर्स के चक्कर आपको लगाने पड़ सकते हैं। डायबिटीज़ जिनको है उनकी बीमारियां बढ़ेंगी और लिवर की प्रॉब्लम अवश्य होती हुई दिख रही है। सबके लिए नहीं होगा, जिनका ऑलरेडी लिवर ख़राब है उनकी प्रॉब्लम बढ़ेगी, और जिनका वो एकदम बॉर्डर लाइन पे केस था कि हाँ कभी भी लिवर की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, उनके लिए भी बीमारियां और टेंशन दोनों ही बढ़ती हुई दिख रही है। तो प्रॉब्लम्स जो आना शुरू होंगी वो होगी, जैसा मैंने कहा, अप्रैल 2024 के बाद से। छठा भाव में जब बृहस्पति का आगमन होता है तो बॉडी में इन्फ्लेमेशन भी बहुत रहता है, तो ये प्रॉब्लम्स भी आपको तंग करेंगी और इसके कारण ही, इसके साथ ही अपचन की प्रॉब्लम ज़्यादा रहेगी। तो देखिए, मैं यही कहूँगा कि आ, सबसे पहले तो जो चीज़ें हमारे हाथ में है उसको कंट्रोल करना चाहिए। तो आ, जैसे ही आपका ये बृहस्पति का गोचर होगा, अपने डाइट को थोड़ा सिंपल कर लीजिएगा। ज़्यादा जो भारी चीज़ें होती हैं उनको ना खाइएगा, ऐसा खाना खाइएगा जो लाइट हो, पचने में लाइट हो। हाँ, कभी कभार तो चलता है, लेकिन जो आपकी नॉर्मल दिनचर्या होती है उसमें आपको थोड़ा सा अपने खाने पीने में बदलाव वहाँ पर लाना ही होगा। आ, क्योंकि राहु चौथे घर में है, इसका मतलब ये भी है कि आपको कफ रोग भी बढ़ेंगे, आपकी बॉडी में कफ रोग बढ़ेंगे, सांस लेने की प्रॉब्लम आएगी, जिनको एस्थमा है या कुछ भी सांसों से संबंधित रोग है उनकी परेशानियां भी बढ़ेंगी। तीसरे घर के शनि कहीं ना कहीं गले के रोग देंगे और इसके साथ ही थायराइड संबंधित रोगों में भी इजाफा करेंगे। और केतु दसवें घर में बैठकर कहीं ना कहीं आपको हड्डियों की प्रॉब्लम भी दे सकते हैं, लोअर बैक की प्रॉब्लम भी दे सकते हैं और नसों की बीमारियां भी दे सकते हैं। तो इस हिसाब से थोड़ा सा प्रॉब्लम ज़्यादा है।
क्योंकि लग्नेश ही कहीं ना कहीं आपके रोग स्थान में आ जाएंगे, इसलिए वहां से प्रॉब्लम जो बाकी सारी भी है वो भी बढ़ना शुरू हो जाएंगी, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। इसके साथ ही जो छोटी मोटी प्रॉब्लम और तंग कर सकती है, आंखों की प्रॉब्लम और आंखों में जलन या आंखों में ड्राइनेस, ये इस वर्ष आपको तंग करेगी। या वाटर रिटेंशन की प्रॉब्लम तंग करेगी। सियाटिका की जिनको प्रॉब्लम है वो दिक्कत परेशानी बढ़ेगी। डायबिटीज़ डायग्नोज हो सकती है कई लोगों को जिनका ज़्यादा या तो फैमिली हिस्ट्री है, फिर वो ज़्यादा एक्सरसाइज वगैरह नहीं करते। और इसके साथ ही आपको स्किन डिसऑर्डर्स भी इस वक्त इस वर्ष स्पेशली एकदम अंत में जाकर तंग कर सकते हैं। तो थोड़ा सा मिश्रित वर्ष है सेहत के पर्सपेक्टिव से, जितना ध्यान रख सकते हैं उतना ध्यान रखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। बात करते हैं जीवन में सबसे महत्वपूर्ण नंबर पर जो चीज़ आती है दूसरे नंबर पर सेहत के बाद, वो है धन। तो धन के हिसाब से वर्ष कैसा रहेगा? देखिए, अप्रैल तक तो बृहस्पति लग्न को देखते रहेंगे, यानी कि धन में वृद्धि होगी, धन के कारक भी हैं, और अप्रैल तक ही वो लाभ स्थान को भी देखेंगे, यानी कि वृद्धि यहाँ पर भी होगी। तो वर्ष अप्रैल तक का भी अच्छा है। उसके बाद क्या होगा कि बृहस्पति आपके यहाँ पर आ जाएंगे। बृहस्पति वैसे भी धन के कारक ही हैं और आपके लिए क्योंकि लग्नेश है तो आपके लिए और भी महत्व उनका बढ़ जाता है। तो बृहस्पति जैसे ही आपके छठे भाव में आएंगे, यहाँ पर धन कमाने की जो गति है उसमें थोड़ा सा स्लोनेस आएगी। मैं मना नहीं करा कि पैसा नहीं कमा पाएंगे, अवश्य पैसा कमाएंगे, लेकिन जो गति है धन कमाने की वो थोड़ा सा स्लो हो जाएगी। लेकिन ये उन पर ज़्यादा इम्पैक्ट करेगा जो अपना काम करते हैं। क्यों? क्योंकि आ, सप्तम भाव जो बिजनेस है उससे बारहवें में बृहस्पति आ जाएंगे, यानी कि काम में थोड़ी स्लोनेस। लेकिन जो लोग जॉब करते हैं उनके लिए वर्ष अच्छा रहेगा, कारण बृहस्पति यहाँ पर बैठकर सीधा दसवें घर को देखेंगे जो करियर का भाव है, और केतु ऑलरेडी है, यानी कि अपने करियर में बदलाव के द्वारा पैसा ज़्यादा कमा सकते हैं। इसके साथ ही बृहस्पति यहाँ से धनस्थान को भी देखेंगे, यानी कि पैसा तो आपका बढ़ेगा, लेकिन पुनः कहूँगा छठे घर के बृहस्पति हैं, ये अवश्य आपको वरदान देंगे, अवश्य आपको लाभ देंगे, लेकिन छठा भाव स्ट्रगल भी दिखाता है, यानी कि बहुत आराम से नहीं आएगा। कभी-कभी ऐसा समय होता है सबके जीवन में आता है कि बहुत आराम से पैसा आ रहा होता है, और कभी-कभी वही जो पैसा होता है वो कमाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ती है। तो वर्ष अच्छा है, लेकिन जैसा मैंने कहा थोड़ा संघर्षपूर्ण समय रहेगा धन प्राप्ति के लिए। आ, इसके साथ ही देखें तो शनि और बृहस्पति एक दूसरे से केंद्र में है, और कौन से केंद्र में है? एक है तीसरा भाव, एक है छठा भाव, यानी कि उपचय स्थान। तो ये ऐसा वर्ष है जब आप अपने संकल्प शक्ति, क्षमता, कार्यकुशलता और साहस, इसके दम पर बहुत धन कमा सकते हैं। अगर रिस्क लेना है, वर्ष यही है।
कई बार लोग सोचते रह जाते हैं कि हाँ मेरे को ये स्टार्ट करना है, नौकरी के साथ ये करना है, ये बिजनेस स्टार्ट करना है, सोचते रह जाते हैं और उनको पता भी नहीं चलता कब वो 20 से 25, 25 से 35, 35 से 45, फिर 60 के हो जाते हैं, फिर सोचते हैं कुछ कर लेते। लेकिन ये वो वर्ष है जब आप रिस्क ले सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। तो धन प्राप्ति के लिए वर्ष बुरा नहीं है, लेकिन जैसा मैंने कहा थोड़ा संघर्षपूर्ण, थोड़ा मेहनत के साथ, साहस, पराक्रम, इन सब के दम पर आप बहुत धन अर्जित कर सकते हैं। राहु का चौथे घर में होना कहीं कभी प्रॉपर्टी से बहुत लाभ दे देता है। कैसे? प्रॉपर्टी बेच के, कोई प्रॉपर्टी का कार्य आपका फंसा हुआ था, फॉर एग्जांपल कोई आपका कोर्ट केस चल रहा था, अचानक से इस वर्ष सॉल्व हो सकता है, उसका पैसा आपको प्राप्त हो सकता है। और क्योंकि राहु कहीं ना कहीं अचानक से धन लाभ देते हैं, तो अगर कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का भी आपका वाद विवाद था या कोई एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी जिसको आप बहुत टाइम से बेचना चाहते थे, वहां से भी आपको धन प्राप्त इस वर्ष हो सकता है। तो वर्ष धन प्राप्ति के लिए कहीं ना कहीं अच्छा ही दिख रहा है। अब बात करते हैं कुछ विशेष भविष्यवाणियों की जो मेरी तरफ से मैं आपको देना चाहता हूं। ये वर्ष कहीं ना कहीं ज्ञान प्राप्ति का अवश्य रहेगा। कारण यह है कि बृहस्पति का जो गोचर होगा यहाँ पर आकर जब अप्रैल के अंत में आएंगे तो वो यहाँ से 12वें स्थान को देखेंगे और ये कहीं ना कहीं अध्यात्म का है, मोक्ष का है। तो और बृहस्पति चौथे घर के स्वामी भी हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं आपकी आध्यात्मिक ऊर्जा को बढ़ाएंगे। कई भ्रम की चीज़ें दूर होंगी, कई भ्रमित करने वाले लोग दूर होंगे, कई डिस्ट्रैक्शंस दूर होंगी और कई लोगों के असली चेहरे भी इस वर्ष आपके सामने अवश्य आएंगे। अध्यात्म की तरफ तो जाते हुए दिख ही रहे हैं, इसके साथ ही धर्म के प्रति भी आपकी रुचि बहुत बढ़ेगी, धार्मिक शास्त्रों के प्रति आपकी रुचि बहुत बढ़ेगी। कई कार्यों की पूर्णता होगी और आपके अपने कार्य कुशलता के द्वारा भी आप अपने आप को साबित इस वर्ष कर सकते हैं। धन के खर्चे पर नियंत्रण रखना है और अपने शब्दों पर भी आपको इस वर्ष बहुत नियंत्रण रखना है, क्योंकि दोनों के ही कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इस वर्ष आपको दो चीज़ें से बिल्कुल बच के रहना है। पहला, ओवर एक्साइटमेंट। कई जगह पर ओवर एक्साइटमेंट के कारण अपना नुकसान कराएंगे। दूसरा, षड्यंत्र, स्पेशली पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में भी, लेकिन ये वर्ष है ऐसा, देखिए प्रोफेशनल लाइफ में कभी ना कभी हमें झेलना ही पड़ता है, लेकिन वो चीज़ हम ज़्यादा अपने पर्सनल लाइफ में नहीं एक्सपेक्ट करते। ये वो वर्ष है जब पर्सनल लाइफ में एक अलग ही लेवल पर षड्यंत्र रचा जाएगा आपके खिलाफ, तो थोड़ा बच के रहेगा, क्योंकि कई प्रॉब्लम्स इस वर्ष पर्सनल लाइफ में उन लोगों के कारण जो आपको नापसंद करते हैं, षड्यंत्र के कारण जो वो रचेंगे, प्रॉब्लम्स आ सकती है। अपने जीवन में फ्लेक्सिबिलिटी और मैच्योरिटी दोनों को ही आपको लानी पड़ेगी, उसके द्वारा और आगे बढ़ेंगे। इस वर्ष कई बार आपको अकेलेपन का भी बहुत अनुभव होगा, कई बार लोगों के साथ बैठकर भी आप अकेला फील करेंगे, उस चीज़ पर आपको काबू करना पड़ेगा। पेशेंस इस वर्ष आप सीखते हुए दिख रहे हैं और इसके साथ ही साहस भी इस वर्ष आपका एकदम चरम सीमा पर रहेगा। तो इन सब चीज़ों पर या इन सब चीज़ों का जितना लाभ उठा सकते हैं लाभ उठाइएगा। वर्ष आपका कहीं ना कहीं प्रगति की ओर ही आपको लेकर जाता हुआ दिख रहा है। चलते हैं करियर की तरफ। करियर के लिए वर्ष अच्छा ही है। आ, केतु को अब थोड़ा अरसा हो चुका है और जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा केतु के कारण जो उथल पुथल कुछ लोगों के करियर में आई थी वो थम जाएगी। जैसा मैं पहले भी बता चुका हूँ एक दो बार कि केतु जब दसवें में आते हैं, अगर दशा अंतर्दशा अच्छी नहीं है, जॉब जा भी सकती है। और कई लोगों के करियर में नवंबर अक्टूबर के आसपास थोड़ी उथल पुथल आई होगी, अब चीज़ें थोड़ी बेटर होंगी। अच्छा ये है कि बृहस्पति का जब गोचर होगा वो थोड़ा सा आपके करियर के लिए अच्छा प्रभाव देगा जब बृहस्पति यहाँ पर आएंगे। क्यों? क्योंकि बृहस्पति अभी दसवें भाव से अष्टम में गोचर कर रहे हैं पिछले करीबन अप्रैल 2023 से। अब ये वैसे लग्न से तो अच्छा स्थान है बृहस्पति के, लेकिन दसवें से क्योंकि अष्टम में है, यानी कि कार्य क्षेत्र में अनस्टेबिलिटी, आपके डिपार्टमेंट्स चेंज हो रहे होंगे, आपकी टीम चेंज हो रही होगी, आपका प्रोसेस चेंज हो रहा होगा, अचानक से नया काम दे दिया जाता होगा, एक स्टेबिलिटी नहीं रह पा रही होगी। अब अच्छी चीज़ है कि जैसे ही इस वर्ष बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा तो उनका जो गोचर है वो छठे भाव में आ जाएगा। और यहाँ पे अच्छा क्यों कह रहा हूँ मैं, उसके पीछे कारण है, पहले तो अर्थ त्रिकोण है, करियर के लिए मैं बता चुका हूँ दो छः दस भाव बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और यहाँ से बृहस्पति दसवें भाव को देखेंगे, यानी कि उनका प्रभाव करियर के स्थान पर है, लग्नेश का प्रभाव करियर के स्थान पर, यानी कि करियर आगे बढ़ेगा। और यहाँ पर केतु भी है, ये ज्ञान के कारक बृहत लेवल पर, बड़े लेवल पर, ये ज्ञान के कारक सूक्ष्मता के लेवल पर, यानी कि अगर आपका कुछ स्किल बेस्ड काम है और आपने अपने स्किल्स पर काम किया है अपने जीवन में, आपने अपना टाइम वेस्ट नहीं किया, बल्कि आपने रिसर्च करी है, आपने स्किल एक्वायर करी है, आपने अपने खाली टाइम में या टाइम निकाल कर एक्स्ट्रा मेहनत करी है, ये वर्ष आपका होगा, आपको आगे बढ़ने से कोई रोक ही नहीं सकता। सुन लीजिए मैं क्या कह रहा हूँ, मैं उनके लिए बात कह रहा हूँ जिन्होंने अपने स्किल्स पर काम किया है, क्योंकि केतु कहीं ना कहीं स्किल्स के कारक भी बन जाते हैं, तो उनके लिए ये वर्ष बहुत अच्छा है, स्पेशली जो टेक्निकल फील्ड के लोग हैं उनके लिए वर्ष आगे बढ़ने का ही है। शनि क्योंकि दसवें भाव से अष्टम में बैठे रहेंगे, यानी कि कार्य क्षेत्र में थोड़े कलीग्स के द्वारा प्रॉब्लम आएगी, वर्क प्रेशर काफ़ी रहेगा, लेकिन जितना ये वर्ष आपके करियर को आगे लेकर जा सकता है, स्पेशली 30 अप्रैल के बाद से, उतना आने वाले वर्षों में बहुत आराम से आपको नहीं मिलेगा। वर्ष बहुत अच्छा है करियर के संबंध में, जितना आगे बढ़ सकते हैं उतना आपको भाग्य साथ देगा। मैं बता ही चुका हूँ टेक्निकल बैकग्राउंड वाले लोगों के लिए और भी अच्छा वर्ष है। पार्टिसिपेशन बढ़ाकर रखिएगा अपना करियर में, जहाँ पे देखें कि हाँ अपने इनपुट्स दे सकते हैं, भले आपका डिपार्टमेंट ना हो, दीजिएगा। ट्रस्ट आपके ऊपर लोगों का, आपके बॉसेस का बढ़ेगा।
Emotional level पर अगर कुछ घर में प्रॉब्लम चल रही है उसको ऑफिस में स्थान मत दीजिएगा, क्योंकि ये कभी-कभी धनु का प्रॉब्लम हो जाता है। इसके साथ ही अपने कार्य को बहुत समय सीमा के अनुसार ही पूर्ण करने का प्रयास किया कीजिए। आपसे मैं एक चीज़ अवश्य कह रहा हूँ कि इस वर्ष आपको यात्रा भी शायद अपने करियर के हिसाब से करनी पड़ सकती है, उनके लिए स्पेशली जो लोग जिनका काम में इन्वॉल्वमेंट होता है, और वो यात्रा भी कहीं ना कहीं आपके करियर को आगे लेके जाएगी क्योंकि नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आएंगी। आ, अपने कलीग्स के साथ जितने संबंध नॉर्मलाइज रख सकते हैं उतना आपके लिए अच्छा रहेगा। मैं ज़्यादा दोस्ती नहीं कर रहा, लेकिन नॉर्मलाइज अवश्य रखने का प्रयास कीजिएगा। जो लोग computer technology, coding, AI, software, health care, fashion industry और टूरिज्म, इनसे जुड़ा कुछ भी कार्य करते हैं, ये वर्ष उनका ही है। बिजनेस की तरफ, बिजनेस के लिए वर्ष ठीक ठाक है, बल्कि अच्छा ही है। अप्रैल तक का समय तो बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि सप्तम भाव देखिए बिजनेस का होता है, सप्तम से ग्यारहवें में, यानी कि सप्तम के लाभ में बृहस्पति है जो वृद्धि के कारक है, यानी कि अप्रैल तक सब ठीक चलेगा। ये बृहस्पति आपके लाभ स्थान को और लग्न दोनों को ही देखेंगे, ये भी अच्छा है क्योंकि सप्तम से पंचम और सप्तम से सप्तम दोनों ही बृहस्पति के प्रभाव में है। थोड़ी सी प्रॉब्लम बिजनेस में, प्रॉब्लम कोई बहुत बड़ी नहीं है, किस स्तर पर होगी वो मैं बताता हूँ। प्रॉब्लम जो आएगी वो आएगी आपके बिजनेस में थोड़े से खर्चे बढ़ेंगे और कुछ कार्य डिले होना शुरू हो जाएंगे तीस अप्रैल के बाद, जब बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा। क्यों? क्योंकि एक तो लग्नेश ही छठे घर में आ गए, पूरे जीवन पर प्रभाव पड़ेगा, और सप्तम से बारहवें में लग्नेश आ गए, यानी कि थोड़ा कार्य में डिले, कार्य अटकेंगे, पैसा भी अटक सकता है, खर्चे भी बढ़ सकते हैं। अदरवाइज ये वर्ष जो है आ, करियर के संबंध में, सॉरी बिजनेस के संबंध में आपका अच्छा ही है, क्योंकि बृहस्पति का प्रभाव यहाँ से धनस्थान भी होगा जो सप्तम से अष्टम है, अच्छे ग्रह का प्रभाव वहां पर, यानी कि धीरे धीरे करके भले ही शुरुआती दो तीन महीने में अप्रैल के बाद से थोड़ी सी इनकंसिस्टेंसी रहे, उसके बाद का जो समय है कंसिस्टेंसी से पैसा आपके पास आएगा। तो वर्ष बुरा नहीं है, लेकिन वो थोड़ा सा सेंसिटिव टाइम होगा जो मैंने आपको बताया अप्रैल के आसपास का, जब राशि परिवर्तन होगा। आइडियाज़ बहुत आएंगे और क्रिएटिविटी बहुत रहेगी, लेकिन अपनी सेहत का ध्यान दीजिएगा क्योंकि बिजनेस का स्ट्रेस कई बार आपकी सेहत को इस वर्ष प्रभावित करेगा। मौके बहुत आएंगे, विदेश से भी मौके आ सकते हैं क्योंकि बृहस्पति यहाँ से बारहवें घर को भी देखेंगे, और इसके साथ ही प्लानिंग करने का भी अपने बिजनेस में बहुत मौका मिलेगा। कई ऐसे मौके आएंगे जहाँ पे आप सेलिब्रेट कर पाएंगे और उस मौके का लाभ अवश्य उठाएगा। अपने एम्प्लॉयज़ के साथ भी संबंध बेटर करने की कोशिश कीजिएगा। शॉर्टकट से बचना है, जहाँ पे शॉर्टकट्स लिए वहाँ पर नुकसान होगा। इसके साथ ही कुछ लीगल केस भी यदि आपका चल रहा था, क्योंकि बृहस्पति छठे में आ जाएंगे तो लीगल कार्रवाई, कोई अथॉरिटी से प्रॉब्लम, उनको सॉल्व करने में भी ये वर्ष आपकी मदद करेगा। तो वर्ष अच्छा है, लाभ उठाइएगा। यदि आप construction, health care, agriculture, aviation, केमिकल साइंस और एजुकेशन या फिर आयुर्वेदिक प्रोडक्ट्स, इनसे जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं, और नेचुरल प्रोडक्ट्स, इनसे जुड़ा कुछ भी बिजनेस करते हैं, तो जो वर्ष है आपका काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। अब बात करते हैं कुछ संभावनाओं की जो ये वर्ष आपके लिए लेकर आएगा। सबसे पहले देखिए कि पंचम और नवम ये दोनों भाव हैं जहां पर शनि और बृहस्पति का पूर्ण प्रभाव है। कैसे? बृहस्पति पंचम में बैठे हैं, शनि की दृष्टि है, ये बता रहा हूं 30 अप्रैल तक, और शनि की दृष्टि यहाँ पर नवम में है और बृहस्पति की भी पंचम दृष्टि नवम पर है, यानी कि आइडियाज और भाग्य दोनों में ही को रिलेशन रहेगा। तो अपने क्रिएटिविटी और आइडियाज के दम पर, क्योंकि भाग्य का भी साथ मिल रहा है, आप जीवन में प्रगति कर पाएंगे। तो यहाँ पर इस वर्ष की शुरुआती भाग में जो आइडियाज आ रहे हैं उनसे भागिएगा मत, उन पर विचार कीजिएगा, उनको सोचिएगा, इंप्लीमेंट कीजिएगा, प्रैक्टिकलिटी से कहीं ना कहीं एनालाइज कीजिएगा कि कैसे ये आइडियाज़ आपके जीवन में लाभ दे सकते हैं। भाग्य का साथ 30 अप्रैल तक अवश्य मिलेगा, बहुत ज़्यादा मिलेगा, तो उसका भी आपको लाभ उठाना है। केतु 10वें घर में पूरे वर्ष रहेंगे, करियर में बदलाव तो लाएंगे, लेकिन ये जो 10वां भाव है कर्म स्थान है। आप कितने कर्मठ हैं, कितने आप ऑर्गेनाइज्ड हैं, कितने आप आ, बहुत ज़्यादा वर्कहोलिक हैं, वो सब 10वें भाव से पता चलता है, कितना आप चीज़ों को प्लान रूप में करते हैं। तो केतु यहाँ पे हैं, तो अगर आप अपने जीवन को ऑर्गेनाइज करना चाहते हैं उसके लिए भी वर्ष कहीं ना कहीं बहुत अच्छा आपका दिख रहा है। आपको जीवन को आगे बढ़ाने का अवसर मिलेगा अपने ऑर्गेनाइज्ड केवल होने के कारण। कई लोग हैं ऐसे जिनके पास मे बी उतने स्किल्स और टैलेंट नहीं होते, लेकिन वो इतने टैलेंटेड होते हैं, इतने इतने सॉरी टैलेंटेड नहीं, इतने डिटरमाइंड होते हैं, कहीं ना कहीं वो अपने से केवल डिटर्मिनेशन के लेवल पर के दम पर अपने आप को आगे ले जाते हैं। एग्जाम्पल छोटा सा, सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़। सचिन तेंदुलकर के पास जो टैलेंट है शायद किसी के पास ना हो, लेकिन राहुल द्रविड़ के पास कभी भी उतना टैलेंट नहीं था, कह सकते हैं हम, लेकिन जो डिटर्मिनेशन राहुल द्रविड़ के पास था, जो ऑर्गेनाइज्ड और जो डेडिकेशन था, उसके दम पर वो भी कहीं ना कहीं एकदम महानतम बल्लेबाज बन पाए। तो ये वो वर्ष है जब अगर आपको भले ही भाग्य का साथ भी ना मिले, भले ही आपको आ, आपके जीवन में रुकावटें भी आए, तब भी अपने डेडिकेशन, अपनी मेहनत के दम पर आप अपने जीवन को आगे लेकर जा सकते हैं। तो वर्ष कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत अच्छा इंडिकेशन लेकर आ रहा है। राहु चौथे घर में है, जो कहीं ना कहीं विदेश में सेटलमेंट में, विदेश में जाने में, स्पेशली जाने का भी योग, क्योंकि चौथा घर कहीं ना कहीं शॉर्ट टर्म स्टे भी बताता है, लेकिन लॉन्ग टर्म स्टे ज़्यादा दिखाता है। तो राहु क्योंकि चौथे घर में है, जो लोग ऑलरेडी बाहर हैं, विदेश में हैं और सेटल होना चाहते हैं, उनके लिए समय अच्छा है। जो मिग्रेट करना चाहते हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा है। बृहस्पति का राशि परिवर्तन आपके लिए तो सबसे महत्वपूर्ण चीज होगी इस वर्ष की, सभी के लिए होगी क्योंकि बृहस्पति जीव कारक है, लेकिन आपके लिए तो सबसे महत्वपूर्ण चीज होगी क्योंकि लग्नेश भी हैं। तो बृहस्पति जैसे ही यहाँ पर आएंगे तो दसवें भाव को देखेंगे केतु को, और केतु भी यहाँ पर देखेंगे, यानी कि अपने एक तो केतु का यहाँ पर प्रभाव संकल्प शक्ति बढ़ाएगा बृहस्पति क्योंकि है, और बृहस्पति यहाँ पर देख रहे हैं केतु को, यानी कि अपने करियर में ज्ञान बढ़ाने का अवसर है, अपने करियर में कुछ नया सीखने का अवसर है, बहुत अच्छी चीज़ है। बृहस्पति क्योंकि यहाँ से बैठकर बारहवें घर को देखेंगे और शनि भी यहाँ पर देखेंगे, ये भी कहीं ना कहीं विदेश जाने के योग और बना देगा बृहस्पति के गोचर के बाद। और राहु की दृष्टि भी, अब देखिए बारहवें स्थान पर इतने सारे ग्रहों की दृष्टि, यानी कि विदेश जाने में सफलता आपको तीस अप्रैल के बाद बहुत आराम से प्राप्त होगी। और बारहवां स्थान मोक्ष का भी है, अध्यात्म का भी है और मंदिरों का भी है। तो किसी मंदिर, किसी बड़े तीर्थ स्थल पर भी जाने का, जहां पर आपका जाने का बहुत अरसों से प्लान बन रहा था लेकिन नहीं जा पा रहे थे, तो ये वो वर्ष है जब आप अवश्य उस जगह पर जा पाएंगे जहां पर जाने की एक आकांक्षा बहुत सालों से लिए बैठे थे। तीसरे घर के शनि अब अच्छा प्रभाव देना शुरू करेंगे। जो 2023 का वर्ष था, कहीं ना कहीं वो उथल पुथल लाया होगा जीवन में, क्योंकि आते ही वो अस्त हो गए थे, फिर वक्री हो गए थे। और वैसे भी शनि जो क्रूर प्रभाव है उनका वो शुरू में देते हैं। अब क्योंकि एक साल उनको पूर्ण हो जाएगा, यहाँ पर वो आपकी मेहनत में इजाफा करेंगे, आपके स्किल्स में इजाफा करेंगे और आपके एफर्ट्स को भी वो लाभान्वित करेंगे, क्योंकि आपके धनेश भी हैं। तो ये वर्ष कहीं ना कहीं आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। इस वर्ष का जितना लाभ उठा सकते हैं उतना उठाइएगा, क्योंकि एक सकारात्मक रूप से वर्ष आपका पूर्णता की तरफ आपको लेकर अवश्य जाएगा। करते हैं कुछ सावधानियों की। सबसे पहले तो बता ही चुका हूँ, थोड़ा रिपीट दोबारा करूंगा कि 30 अप्रैल के बाद जब बृहस्पति छठे घर में आ जाएंगे तो सेहत बिगड़ेगी। सबसे पहला सावधानी का कारण वही हो सकता है। दूसरा, यहाँ पे आके जीवन में थोड़ा स्टेगनेशन, थोड़ा स्लोनेस भी आ जाता है, तो उस चीज़ से भी आपको बचना है। राहु चौथे घर में फैमिली को बहुत डिस्टर्ब करते हैं, फैमिली लाइफ को। अभी क्या होगा, पर्सनल लाइफ में बहुत उथल पुथल चल रही होगी कई लोगों की और आगे भी आएगी। फैमिली के अंदर ही ट्रस्ट इश्यूज, एक दूसरे पर विश्वास नहीं कर पाएंगे, एक दूसरे पर छिटाकशी होगी, एक दूसरे आप देखेंगे कुछ लोग आपके खिलाफ कुछ करने का प्रयास करेंगे, आपका नाम खराब, आपको साइकोलॉजिकल लेवल पर डिस्टर्ब करने का प्रयास करेंगे। ये सब इस वर्ष होगा और ऑलरेडी प्रभाव दिख रहा होगा, आगे चलकर और दिख सकता है, बढ़ सकता है। तो ये वर्ष कहीं ना कहीं पर्सनल फ्रंट पर बहुत अच्छा नहीं दिख रहा। केतु दसवें घर में है, कभी-कभी ये, अ, व्यक्ति को बहुत, अ, डिसओरिएंटेड कर देते हैं। आपका कई बार इस वर्ष जॉब छोड़ने का मन करेगा विदाउट एनी रीज़न। सैलरी भी अच्छी है, सब कुछ ठीक चल रहा है, लेकिन सेटिस्फैक्शन नहीं मिलेगी। मन करेगा नहीं मैं तो किसी और चीज़ के लिए बना हूँ, मैं तो किसी और चीज़ में मेरे को काम करना चाहिए। तो उसके कारण कभी-कभी व्यक्ति जॉब छोड़ भी देता है। मैं कई पास कई बार मेरे पास कुंडली आती है कि व्यक्ति के अंदर कोई ऐसी भावना है, उसने जॉब छोड़ दिया। और रिसेंटली एक आया था, उस वो व्यक्ति बहुत अच्छे लेवल पर IT sector में काम करते थे उन्होंने कोई मूवी देखी, मुझे मूवी का नाम याद नहीं, खुद ही बता रहे थे कि वो बहुत मोटिवेटेड हो गए और केतु अभी हाँ, धनु लग्न है उनका, तो उन्होंने अचानक से जॉब छोड़ दी और अभी ये हो गया कि अक्टूबर में जॉब छोड़ी थी, अब तक जॉब उनको प्राप्त दोबारा हुई नहीं और जो उनका प्लान था वो भी फ्रक्टिफाई नहीं हो रहा। इसीलिए थोड़ा सा ये रिस्क तभी लीजिएगा जब आपके पास एक बैकअप प्लान बहुत अच्छा हो और आपके पास धन की भी कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम नहीं हो, क्योंकि अगर कुछ रिस्क लेना चाहते हैं और अगर आपका बैकअप नहीं है तो प्रॉब्लम हो सकती है। तीसरे घर के शनि भाई बहनों से दूर कर सकते हैं, दोस्तों से विश्वासघात दिलवा सकते हैं, इसके साथ ही कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम ला सकते हैं, तो इसका भी ध्यान दीजिएगा। लेकिन ये शनि कभी-कभी एक और नेगेटिव चीज़ करते हैं, ज़्यादा प्रयास, ओवर एफर्ट्स, यानी कि आप बहुत ज़्यादा किसी चीज़ में प्रयास लगाना शुरू कर देंगे और जब उसका रिजल्ट नहीं मिलेगा तो फिर परेशान हो जाएंगे। तो इन सब नेगेटिव चीज़ों पर जितना कंट्रोल कर सकते हैं उतना कीजिएगा, क्योंकि ये सावधानियां अगर आपने नहीं बरती तो जीवन में कठिनाइयां बढ़ सकती हैं। चलते हैं प्रेम संबंध की तरफ। मिला जुला सा मिश्रित सा ही वर्ष दिख रहा है। प्रॉब्लम्स बढ़ना शुरू होंगी तीस अप्रैल के बाद, जब बृहस्पति राशि परिवर्तन कर लेंगे। क्यों? बहुत बड़ा कारण है। बृहस्पति पंचम में रहेंगे तीस अप्रैल तक, यानी कि प्रोटेक्शन देंगे। प्रोटेक्शन किससे? शनि महाराज से। क्यों? क्योंकि शनि की दृष्टि तो तीसरे, तीसरी दृष्टि पंचम भाव पर बनी रहेगी। पंचम भाव रिलेशनशिप के लिए सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है। तो यहां तक तो सब ठीक रहेगा, मतलब कि बृहस्पति बचा कर रखेंगे। लेकिन जैसे ही बृहस्पति का राशि परिवर्तन होगा और वो आपके छठे घर में आ जाएंगे, वहां से प्रॉब्लम बढ़ना स्टार्ट होगी। क्यों? क्यों? क्योंकि यहां पर फिर कोई प्रोटेक्शन नहीं है। शनिदेव की दृष्टि नीच की राशि पर है अपनी, तो तीस अप्रैल के बाद आपके प्रेम संबंध में विकार आना शुरू हो जाएंगे। देखेंगे आप कहीं ना कहीं कई रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स आएंगी। और एक और चीज़ है, तीस जून को ये शनि महाराज वक्री भी हो रहे हैं, यानी कि साल के मध्य भाग के आसपास कई लोगों के ब्रेकअप्स भी होंगे। तो ये वर्ष जैसे जैसे आगे बढ़ेगा थोड़ा सा नेगेटिव होता रहेगा रिलेशनशिप के लिए। प्रॉब्लम्स आएंगी, दूरी आएंगी, मानसिक स्तर पर, फिजिकल लेवल पर दूरियां आएंगी और एक डिटैचमेंट की भावना शनिदेव ले आते हैं। तो बहुत अच्छा वर्ष तो मुझे नहीं दिख रहा, जैसे जैसे वर्ष आगे जाएगा प्रॉब्लम होगी। अब देखिए जो पंचम भाव है आपका, ये कर्तरी योग में है, एक साइड राहु और एक साइड बृहस्पति, दोनों ही वृद्धि के कारक है। अब यहाँ पर चौथा भाव है, ठीक है, लेकिन एक जो दूसरे वृद्धि के कारक है वो छठे घर में है, यानी कि एक्सपेक्टेशन अनरियलिस्टिक हो जाएंगी। एक दूसरे से अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन रखने के कारण भी इस वर्ष आप दोनों के बीच में प्रॉब्लम्स बढ़ सकती हैं। तो थोड़ा बहुत ये वर्ष नेगेटिव साइड पे ही दिख रहा है रिलेशनशिप के लिए, जितना ध्यान दे सकते हैं उतना दीजिएगा। बदलाव बहुत आएंगे दोनों के व्यक्तित्व में और उसके कारण प्रॉब्लम बढ़ेगी। कम बोलेंगे तो अच्छा है, लेकिन ऐसा दिख रहा है इस वर्ष दोनों के ही तरफ से शब्दों के बाणों की वर्षा होगी और प्रॉब्लम होगी। अपने रिलेशनशिप को लेकर थोड़ा सा कंफ्यूज भी रहेंगे और ट्रस्ट इश्यूज बहुत होंगे, उदासीनता भी बहुत रहेगी, कंफ्यूजन भी बहुत रहेगी।
आप कुछ नया करने का प्रयास भी करेंगे तो भी एक फ्रेशनेस, एक नयापन अपने रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा मात्रा तक नहीं लेकर आ पाएंगे। ग्लानि की भावना भी अपने रिलेशनशिप को लेकर कई बार रहेगी। तो थोड़ा सा मिश्रित सा ही वर्ष दिख रहा है। एक चीज़ बस कहूँगा, जितना ट्रस्ट बढ़ा सकते हैं और जितना एक फ्रेशनेस, मैंने कहा ना फ्रेशनेस की कमी रहेगी, एक नयापन, एक क्रिएटिविटी ला सकते हैं, ये दो चीज़ें हैं जो रिलेशनशिप को आपके बचा सकती है। अदरवाइज थोड़ा सा नेगेटिव वर्ष है। वैवाहिक जीवन की तरफ, वैवाहिक जीवन के लिए ठीक ठाक सा वर्ष है, कोई बहुत ज़्यादा बुरा नहीं है, आ, क्योंकि कोई बहुत बुरे ग्रह का आ, बहुत लंबे समय तक प्रभाव सप्तम पर नहीं रहेगा। एकमात्र चीज़ ये है कि हाँ, बृहस्पति जब यहाँ पर आ जाएंगे, क्योंकि उनका प्रभाव हर चीज़ पर होगा और वो लग्नेश हैं, तो थोड़े से लड़ाई झगड़े 30 अप्रैल के बाद बढ़ना शुरू होंगे। लेकिन ओवरऑल ठीक ठाक सा ही वर्ष है। <clears throat> प्रॉब्लम्स क्या होंगी कि यहाँ पे इस वर्ष इन लॉस के कारण बहुत प्रॉब्लम आपको तंग कर रखेगी। इन लॉस के कारण कहीं ना कहीं आ, आप दोनों के बीच में दिक्कत परेशानी बढ़ेंगी, तो थोड़ा सा टैकल करिएगा उस चीज़ को, आ, क्योंकि बहुत ही ट्रिकी सिचुएशन होती है, क्योंकि छोड़ भी नहीं सकते और ज़्यादा उनका इन्वॉल्वमेंट भी कभी-कभी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। सबका नहीं, लेकिन कुछ केसेस में तो इन लॉस तंग करते हैं। <clears throat> तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सप्तम से दसवें में क्योंकि राहु है, ये एक और चीज़ बताता है कि मे बी अपने करियर के कारण या उनके करियर के कारण आप दोनों एक दूसरे को ज़्यादा समय इस वर्ष नहीं दे पाएंगे। तो थोड़ा मिश्रित सा ही वर्ष दिख रहा है, नेगेटिव नहीं है, लेकिन ये दो तीन नेगेटिव चीज़ें तंग करेंगी। आ, <clears throat> ये वर्ष उनके लिए अच्छा है जो डाइवोर्स अपना अप्लाई किया हुआ था, यानी कि ऑब्वियसली कभी-कभी मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आ जाती है तो डाइवोर्स एक मात्र ऑप्शन बचता है। तो अगर आप उस स्टेज पे हैं कि आपने डाइवोर्स अप्लाई किया होता, नहीं कुछ हो रहा था, तो ये वो वर्ष है क्योंकि बृहस्पति छठे में आएंगे तो जो डाइवोर्स वाली प्रक्रिया है पूर्ण हो सकती है। <clears throat> जो शुरुआती गोचर का समय होगा, यानी कि 30 अप्रैल से 2-3 महीने, यहाँ पे थोड़ा सेंसिटिव रहिए रहेगा समय, तो ज़्यादा शांत रहेंगे तो अच्छा रहेगा। अपने घर की बातें बाहर ज़्यादा ना जाए। इसके साथ ही एक तरफा प्लानिंग मत कीजिएगा, वो भारी पड़ेगा। कई बार होता है कि हम जल्दबाजी में कुछ प्लानिंग कर लेते हैं और लाइफ पार्टनर से पूछते नहीं हैं और फिर वो चीज़ बाद में जाकर खटकती है। तो इन सब चीज़ों पर विचार करेंगे अच्छा है। कम्युनिकेशन कहीं ना कहीं सुचारू रूप से बनाकर रखिएगा, क्योंकि शनिदेव के कारण कभी-कभी प्रॉब्लम कम्युनिकेशन में आ जाती है। तो इन सब चीज़ों पर आपने काम कर लिया तो वर्ष कहीं ना कहीं वैवाहिक जीवन के लिए अच्छा ही जाएगा। चलते हैं विद्यार्थियों की तरफ, यानी कि स्टूडेंट्स की तरफ। वर्ष अच्छा दिख रहा है। सबसे पहले तो पंचम में बृहस्पति रहेंगे 30 अप्रैल तक, अपने आप में बृहस्पति का प्रभाव अच्छा होता है। इसके बाद बृहस्पति छठे घर में आ जाएंगे, जो कंपटीशन का स्थान होता है। तो ये वर्ष जिनका कॉम्पिटिटिव एग्जाम है उनके लिए बहुत अच्छा जाएगा, क्योंकि बृहस्पति यहाँ पर आएंगे और 10वें भाव को भी देखेंगे, तो वह स्टूडेंट्स जो जॉब भी प्राप्त करना चाहते थे उनके लिए भी वर्ष बहुत अच्छा है।
तो ओवरऑल ये वर्ष स्टूडेंट्स के लिए अति शुभ है। इसके इसके अलावा भी देखें तो बृहस्पति जब यहाँ पर आएंगे तो उनकी दृष्टि बारहवें स्थान पर होगी। राहु भी बारहवें घर को देख रहे हैं और शनि भी बारहवें घर को देख रहे हैं। तो स्टूडेंट्स जो विदेश जाना चाहते हैं, कई स्टूडेंट्स उनका विदेश जाके पढ़ने का मन होता है, आगे सेटल होने का उनको चांस आराम से मिल जाता है, तो उनके लिए ये वर्ष कहीं ना कहीं बारहवें स्थान के इतने एक्टिवेटेड होने के कारण बहुत अच्छा रहेगा। तो बहुत शुभ वर्ष है। पंचम भाव देखिए, जब यहाँ पे बृहस्पति आ जाएंगे तो पंचम भाव कर्तरी योग में होगा। अब ये भले ही बाकी चीज़ों में थोड़ा सा नेगेटिव प्रभाव दे जैसे रिलेशनशिप, लेकिन स्टूडेंट्स के लिए क्योंकि दो वृद्धि के कारक कर्तरी योग में होंगे या आप पंचम भाव कर्तरी योग में डालेंगे तो आप यानी कि स्टूडेंट्स उनके जीवन में वृद्धि ही अवश्य होगी। वर्ष बहुत अच्छा है। अपनी संगत पर बहुत ध्यान दीजिएगा क्योंकि वो एक चीज़ है जो आपको पीछे धकेलेगी। इसके साथ ही दो और चीज़ें हैं जिनसे बच के रहना है। पहला एडिक्शंस, दूसरा लैक ऑफ प्लानिंग। ये चीज़ें आपको पीछे धकेल सकती हैं। अदरवाइज ये वर्ष अच्छा है, अपॉर्चुनिटीज आएंगी, धन कमाने का मौका भी मिलेगा और अपने मन मुताबिक भी थोड़ा चीज़ों को कर पाएंगे। तो वर्ष स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। चलते हैं उपाय की तरफ। क्या उपाय आपको करना है? सबसे पहले सेहत की बात करेंगे। आ, सेहत के लिए उपाय आपको चार सोमवार करना है। शिव मंदिर जाकर शिव जी का, शिवलिंग का आपको दूध से अभिषेक करना है, लेकिन उस दूध में आपको कुछ गंगा जल की बूंदें और कुछ गुलाब जल की बूंदें भी डालनी है। अभिषेक कर रहे हो तो ओम नमः शिवाय का जाप करना है, इक्कीस बेलपत्र चढ़ाने हैं, खीर का भोग लगाना है और ये सब करने के बाद वहां बैठकर महामृत्युंजय मंत्र का एक सौ आठ बार जाप और दो घी के दिए ये कर लेंगे। सेहत तो आपकी कहीं ना कहीं इस वर्ष अच्छी ही रहेगी। अब बात करते हैं लक्ष्मी प्राप्ति के लिए क्या किया जाए, यानी कि धन, जॉब, बिजनेस, इसमें आगे बढ़ने के लिए दो अमावस्या ये उपाय करना है। अमावस्या को हो सके तो सूर्यास्त के बाद आपको लक्ष्मी जी की पूजा करनी है। जिस भी प्रकार से पूजा करते हैं वो कर लीजिएगा। उसके बाद आपको लक्ष्मी चालीसा का और दुर्गा चालीसा का दोनों का चार चार बार पाठ करना है और आठ दिए जलाने हैं, चार घी के और चार तिल के तेल के, और हर एक दिए में एक इलायची आपको डालनी है। और ये करने के बाद आपको लक्ष्मी जी को बाहर से लाई गई, यानी कि किसी हलवाई से लाई गई दो प्रकार की मिठाइयों का भोग लगाना है। ये उपाय आप कर लेंगे, लक्ष्मी प्राप्ति में सहायता अवश्य प्राप्त होगी। कहते हैं लव लाइफ और मैरिड लाइफ को ठीक प्रकार से चलाने के लिए क्या उपाय किया जाए। ज़्यादा कुछ नहीं करना, केवल तीन शुक्रवार आपको किसी भी देवी के मंदिर में पूजा का सामान दान करना है। पूजा का बहुत सामान होता है, धूप, अगरबत्ती, घी, रुई, जो भी आप दान कर सकते हैं। तीन शुक्रवार इस चेष्टा से कि हाँ रिलेशनशिप में, मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम ना आए, ये अवश्य कीजिएगा। इससे कहीं ना कहीं रिलेशनशिप में जो प्रॉब्लम्स आनी भी होंगी उसमें गिरावट होगी। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स के लिए क्या उपाय सबसे अच्छा रहेगा। आ, आपको ये उपाय दो बुधवार करना है। गणपति जी के मंदिर जाना है और गणपति जी को चंदन का विलेपन करना है। ध्यान या क्या देना है कि जब चंदन घिस रहे हो तो उसमें दो तीन दाने केसर के डाल दीजिएगा।
इससे विलेपन करना है, यानी कि थोड़ा सा लगाना है गणपति जी को, और गणपति जी का आपको दूध से अभिषेक करना है। ये उपाय मंदिर में करिएगा, अच्छा फल रहेगा। और इसके साथ ही आपको गणपति जी के सामने बैठकर ओम वक्रतुंडाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है और गायत्री मंत्र का भी 108 बार जाप करना है। ये उपाय आप कर लेंगे, कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स की कई बाधाएं दूर होंगी। अब बात करते हैं एक ऐसा उपाय जो आपको वर्ष भर करना है, जब भी टाइम मिले तब करना है। क्या उपाय करना है? किसी भी मंदिर में किसी भी बृहस्पतिवार, अब इसमें कोई भी नियम नहीं है कि महीने में एक बार करें, महीने में दो बार करें, जब भी आपको याद आए किसी भी बृहस्पतिवार मंदिर में धार्मिक पुस्तकों का दान कीजिए। शिव मंदिर में शिव चालीसा की पुस्तकें, शिव पुराण कर सकते हैं, आरती संग्रह कर सकते हैं, कृष्ण जी के मंदिर में कृष्ण जी की पुस्तकें दान कर सकते हैं। तो कोई भी धार्मिक स्थल पर आप बृहस्पतिवार को रेगुलरली धार्मिक पुस्तकों का दान कीजिए, वितरण कीजिए। यही आपके लिए इस वर्ष का एक जनरल उपाय रहेगा। आशा करता हूं कि वीडियो आपके काम आएगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। मिलता हूं अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः शिवाय।